हाय फ्रेंड्स, सेंट्रल railway ने अपने कार्यरत कर्मचारियों के लिए विशेष तोहफा दिया है। जी हाँ दोस्तों, सेंट्रल railway ने LDC JE apprentice QUOTA के तहत 25% दोस्तों यहाँ पर जेई का भर्ती दिया है, जिसमें दोस्तों टोटल पोस्ट यहाँ पर कितना होने जा रहा है, उसके बाद दोस्तों आपका इस पोस्ट के लिए क्वालिफिकेशन क्या चाहिए, उसके बाद है दोस्तों आपका सर्विस कितना दिन का होना चाहिए ये फॉर्म अप्लाई करने के लिए, साथ ही साथ दोस्तों आपका एज कितना होना चाहिए और दोस्तों सिलेक्शन प्रोसेस क्या होने वाला है, ये सारा डिटेल मैं आज के इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। और दोस्तों इस एग्ज़ाम के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नेगेटिव मार्किंग भी दिया गया है, तो कितने यहाँ पर मार्क्स आपके कटेंगे अगर आपने गलत आंसर देते हैं, तो ये सारे डिटेल मैं बताने वाला हूँ। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए देखते रहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों हमने यहाँ पर सेंट्रल railway का ऑफिशियल नोटिस ओपन कर लिया, जिसमें देख सकते हैं हेडक्वार्टर मुंबई द्वारा यह इशू किया गया है 9/5/2023 को। यहाँ देख सकते हैं दोस्तों, selection for promotion to the post of JE TM in matrix level six. यहाँ पे मैट्रिक्स लेवल सिक्स होने वाला है, वो भी किस चीज़ के लिए दोस्तों, जेई के लिए, वो भी टीएम यानी कि ट्रैक मशीन के लिए, जो जेई का यहाँ अप्रेंटिस QUOTA के तहत जो एलडीसी भर्ती है या इसके लिए दोस्तों यहाँ पर निकाला गया है, जिसमें दोस्तों सिर्फ और सिर्फ सिविल इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट के जो कर्मचारी हैं सिर्फ वही इस एग्जाम को दे सकते हैं। वही दोस्तों JE LDC QUOTA के अगर टोटल पोस्ट की बात करें तो यहाँ पर टोटल पोस्ट दोस्तों इकसठ पोस्ट दिया गया है, जिसमें जनरल के लिए तिरपन पोस्ट, एससी के लिए पाँच पोस्ट और एसटी के लिए तीन पोस्ट, यानी कि टोटल इकसठ पोस्ट यहाँ पर दिया गया है, वो भी दोस्तों पच्चीस percent inter apprentice LDC quota के तहत। दो दोस्तों दोस्तों क्वालिफिकेशन की बात करें तो इस फॉर्म को अप्लाई करने के लिए आपका एजुकेशन क्वालिफिकेशन होना चाहिए आईटीआई एक्ट अप्रेंटिस के तहत, या फिर दोस्तों आपको टेन प्लस टू में साइंस स्ट्रीम होना चाहिए, जिसमें जिसमें दोस्तों पीसीएम यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और दोस्तों मैथ यहाँ पर होना चाहिए। ये दोस्तों आपको पीसीएम यहाँ पर सब्जेक्ट होना कंपलसरी है। दोस्तों अगर आप इस टेंथ में अगर ये सब्जेक्ट लेते हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अगर दोस्तों जो कैंडिडेट आर्ट्स से जो लिए हुए हैं, जैसे कि ज्योग्राफी, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, ये सारे जो दोस्तों जो लिए हुए होंगे ट्वेल्थ में, वो दोस्तों इस फॉर्म को अप्लाई बिल्कुल भी नहीं कर पाएंगे यहाँ पर। अब दोस्तों दूसरा नंबर पॉइंट है यहाँ सर्विस कंडीशन, यानी कि आपका इस फॉर्म अप्लाई के लिए कितना साल का सर्विस होना। तो दोस्तों यहाँ क्लियर मेंशन किया गया है कि थ्री ईयर रेगुलर सर्विस, यानी कि आप तीन साल कंटिन्यू यहाँ पर सर्विस करते हैं टी एम एम थ्री के लिए, जिसका ग्रेड पे दो, जो दोस्तों होना चाहिए बावन सौ से बीस हज़ार दो सौ रुपये तक यहाँ पर ग्रेड पे होना चाहिए, मिनिमम उन्नीस सौ ग्रेड पे, और इससे जो अधिक है सिर्फ वही इस फॉर्म को यहाँ पर भर सकते हैं जनरल। अब बात करते हैं JE LDC age के लिए। तो दोस्तों एज क्राइटेरिया यहाँ पर दिया गया है सैंतालीस वर्ष जो है जनरल कैंडिडेट के लिए दिया गया है, और एससी एसटी कैंडिडेट के लिए दोस्तों यहाँ पर बावन वर्ष का यहाँ एज दिया गया है। अगर आपका सैंतालीस वर्ष का यहाँ सर्विस हो गया है तो जनरल से तो दोस्तों आप दे सकते हैं, और अगर एससी एसटी है तो आप यहाँ पर बावन वर्ष पर दोस्तों इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, मैक्सिमम एज है ये।
अब बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस। तो सिलेक्शन प्रोसेस के लिए दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि रिटन टेस्ट 100% यहाँ पर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन पूछा जाने वाला है, जिसमें दोस्तों इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन करने के लिए आपको यहाँ पर दो घंटे दिए जा रहे हैं। यहाँ पर 100% ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा, जिसको सॉल्व करने के लिए दो घंटे का यहाँ पर आपको समय दिया जाएगा दोस्तों, जिसमें दोस्तों नेगेटिव मार्किंग भी रहेगा इस एग्जाम में और नेगेटिव मार्किंग वन थर्ड रहेगा। वन थर्ड यानी कि अगर आप एक प्रश्न सही बनाते हैं और तीन प्रश्न अगर गलत बनाते हैं तो ये एक पर, ये जो एक आपने सही मार्क्स किए हैं ये पूरा कटिंग हो जाएंगे, यानी कि आप तीन गलत पर एक नंबर जो है आपको यहाँ पर काट लिया जाएगा। तीसरे नंबर पॉइंट में यहाँ पर दोस्तों दिया गया है कि there shall not be supplementary written examination in any condition, यानी कि सप्लीमेंट्री रिटन एग्जाम दोस्तों यहाँ पर आप बिल्कुल भी नहीं दे सकते हैं। जैसे कुछ जो भर्ती होते हैं उसमें आप सप्लीमेंट्री पेपर दे सकते हैं, जो कि इसमें आप बिल्कुल भी नहीं दे सकते हैं दोस्तों। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर दिया गया है कि कैटेगरीज बाय जो सिलेक्शन होगा पोस्ट के लिए, उसमें दोस्तों आपको कम से कम सिक्सटी परसेंट यहाँ पर मार्क्स होना कंपलसरी है, तभी आप इसमें क्वालिफाई कर पाएंगे दोस्तों। क्वालिफाइंग के लिए मिनिमम सिक्सटी परसेंट यहाँ पर मार्क्स होना चाहिए और दोस्तों यह जनरल कैटेगरी के लिए है। साथ ही साथ दोस्तों क्या है कि अगर आप एससी और एसटी हैं तो आपको रेलवे की तरफ से तीन से चार सप्ताह का दोस्तों यहाँ पर आपको रेलवे ट्रेनिंग देगी, जो कि दोस्तों आपके ट्रेनिंग सेंटर में यहाँ पर तीन से चार सप्ताह आपको ट्रेनिंग यहाँ दिया जाएगा कंटिन्यू। इसके लिए आपको रेलवे की तरफ से स्पेशल जो है लीव मिलेगा, जिसमें आप इसका ट्रेनिंग कर सकेंगे। पॉइंट दिया गया है दोस्तों कि अगर आप इस फॉर्म को सबमिट करना चाहते हैं तो अपना self attest sorry attested photo copy matriculation certificate, ITI apprentice या ten plus two science stream और दोस्तों कास्ट सर्टिफिकेट, ये सारा डॉक्यूमेंट के साथ दोस्तों तीस पाँच दो हज़ार तेईस से पहले आप अपने ऑफिस में इसको जमा कर दीजिएगा दोस्तों, अगर आप इस फॉर्म को सबमिट करना चाहते हैं तो। और दोस्तों यह फॉर्म जो है आपको वेरिफिकेशन के लिए तीस छः दो हज़ार तेईस तक हेड क्वार्टर भुसावल तक यहाँ पर पहुँचना चाहिए ये फॉर्म, जिसका दोस्तों लास्ट डेट है हेड क्वार्टर ऑफिस का बारह छः दो हज़ार तेईस तक। अब बात कर लेते हैं कि इस जेई फॉर्म के लिए आपका मेडिकल स्टैंडर्ड क्या होना चाहिए। तो यहाँ सात नंबर पैरा में दोस्तों क्लियर दिया गया है कि मेडिकल क्लासिफिकेशन is A three, यानी कि अगर आपका ए थ्री मेडिकल है तभी इस फॉर्म को आप अप्लाई कर सकते हैं, अन्यथा आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं। और अगर ए थ्री आपका मेडिकल नहीं रहा तो दोस्तों आपको ट्रेनिंग के लिए यहाँ पर नहीं भेजा जाएगा, यहाँ पर यह क्लियर मेंशन किया गया है दोस्तों। देख सकते हैं दोस्तों ये आपका फॉर्म भरने का दोस्तों ये फॉर्म है, जिसमें दोस्तों आपको पासपोर्ट साइज यहाँ पर फ़ोटो डालना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर फुल नेम लिखा हुआ है, ब्लॉक लेटर यानी कि कैपिटल लेटर में आपको यहाँ पर नाम लिखना है इस बॉक्स में। उसके बाद दोस्तों designation, date of birth, date of appointment, आपने कब यहाँ पर ज्वाइनिंग किया है उस डेट को लिखना है। उसके बाद दोस्तों वर्किंग ऑफ प्लेस, तो जिस स्टेशन पर आप वर्किंग करते हैं वो यहाँ पर देना है। उसके बाद दोस्तों दिया गया है कि date of promotion to the post of T M three, आपका टी एम थ्री में कब प्रमोशन हुआ है ये दोस्तों आपको यहाँ पर डेट देना है। उसके बाद दोस्तों सातवें नंबर में दिया है number of years regular service in grade pay उन्नीस सौ एंड एबव। यहाँ पर दोस्तों दिया गया है कि कितना साल हो गया है जब आपका 1900 ग्रेड पे में या इससे ज़्यादा यहाँ पर रेगुलर सर्विस हो गया है, ये दोस्तों आपको साल दर्शाना है। उसके बाद दोस्तों आठ नंबर में दिया गया है education qualification xerox copy to be enclose, आपका यहाँ पर कितना आप क्वालिफाइड हैं दोस्तों वो आपको यहाँ पर जेरॉक्स कॉपी लगाना पड़ेगा इसमें और इसमें मेंशन करना पड़ेगा दोस्तों। उसके बाद दोस्तों नौ नंबर में यहाँ दिया गया है कास्ट, आप किस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, एससी, एसटी, ओबीसी या फिर यूआर, ये किससे आप बिलोंग करते हैं, ये सारे इसमें दोस्तों डिटेल देना है। उसके बाद दोस्तों स्टाफ नंबर यानी कि यहाँ पर आपको पीएफ नंबर अपना डालना है। उसके बाद दोस्तों है मोबाइल नंबर और कॉन्टैक्ट नंबर, आपका जो भी मोबाइल नंबर है इसको दोस्तों इसमें आपको एंटर करना है। उसके बाद दोस्तों आपको फॉर्म डालने का यहाँ पर डेट डालना है, जो भी आप डेट में फॉर्म दे रहे हैं वो दोस्तों आपको यहाँ पर फॉर्म का डेट यहाँ पर डाल के और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ नीचे में आपको सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट यहाँ पर आपको अपना सिग्नेचर करके और फिर अपने ऑफिस में इसको जमा कर देना है। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया होगा तो दोस्तों वीडियो को लाइक और अपने सभी दोस्तों में दोस्तों शेयर कर दीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि दोस्तों मैं रेलवे से संबंधित जो भी वीडियो बनाता हूँ वो आप तक सबसे पहले पहुँचे। धन्यवाद।